नमस्कार। मेरे YouTube channel natwarlalbaheti पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज इस चैनल पर आपकी मुलाकात एक ऐसे इंसान से होने जा रही है जो न केवल मोटिवेशनल स्पीकर है, वरन मेडिटेशन का भी प्रोग्राम कई जगह दे चुके हैं और अपनी मोटिवेशनल स्पीचेस के ज़रिए कई लोगों की ज़िंदगी में बदलाव ला चुके हैं। आपका ताल्लुक राजस्थान के सीकर शहर से है, एम textile के व्यवसाय से जुड़े हुए हैं। आज इन्होंने मेरे चैनल के लिए एक ऑडियो वीडियो भेजा है जिसका शीर्षक है, जो आपने थंबनेल में देखा भी है, एक पाती भगवान के नाम, a love letter to God. इससे पहले कि आप ऑडियो देखें, सुनें, हर बार की तरह मेरा निवेदन कि कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अधिकाधिक शेयर करें। लीजिए प्रस्तुत है love letter to God. इससे पहले इनके स्वागत में एक धुन हम बजाएंगे, उसके बाद वीडियो चालू करेंगे।
प्रिय नित्य सखा कृष्ण, नमस्ते। वैसे तो आप हमेशा मेरे साथ ही रहते हैं, मेरे हाथों में आपके हाथ रहते हैं, आप मेरी हर बात में रहते हैं। मेरे चेतना भरे दिन में ही नहीं, अचेतन रात में भी आप मेरे साथ रहते हैं। फिर भी आज मन किया तो आपके ही हाथों से आपको पत्र लिख रहा हूँ। हे कृष्ण, सबसे पहले तो मैं आपका हृदय की गहराइयों से आभार व्यक्त करता हूँ, एक नहीं अनेकों उपकारों के लिए। आपने मुझे माता पिता दिए, इतना अच्छा शरीर दिया, शरीर संचालन के लिए श्वास और शरीर की आंतरिक व्यवस्थाएं दी, मन दिया, बुद्धि दी, चेतना दी, परिवार दिया, मित्र दिए, गुरु दिए, शिक्षा दी और ज्ञान दिया। चांद सूरज दिए, हवाएं दी, पानी दिया, वनस्पति अग्नि दी, पेड़ पौधे दिए, हरियाली दी, पशु पक्षी दिए, सब कुछ दिया, बहुत कुछ दिया, दिया ही दिया, दिया ही दिया। मेरे पास आपका आभार व्यक्त करने के लिए शब्द भी नहीं है। मेरे प्रिय कृष्ण, मेरे प्रिय बाल सखा, नित्य सखा, वैसे तो आप इस सृष्टि को बहुत ही अच्छे से चला रहे हैं, फिर भी इंसानों में आज कुछ अच्छी चीज़ों की कमी हो गई है। जैसे कि आज का इंसान प्रमाणिक नहीं है। प्रमाणिकता, नैतिकता, स्वास्थ्य, सरलता, इन सब चीज़ों की इंसान में कमी हो गई है। इंसान का बाल मन कहीं खो सा गया है।
आज पृथ्वीलोक से मैं इस पत्र के माध्यम से आपसे विनम्र निवेदन कर रहा हूँ कि आप मनुष्य मात्र, प्राणी मात्र को अच्छे और व्यवस्थित कर्म करने की प्रेरणा प्रदान करें, जिसके फलस्वरूप हम मनुष्यों के बीच में अच्छे गुण और अच्छे संस्कार स्थापित हो जाएं। ये दुनिया और भी सुंदर हो जाए, यह जगत और भी खूबसूरत हो जाए। मुझे आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि अपने नित्य सखा की बात पर आप गौर करेंगे। आपका प्रिय मित्र सुदामा।